श्रीगीताचार्यं भजाम्यहम्। श्रीगीताचार्यं भजाम्यहम्।
नमस्कार, जय श्री कृष्णा। कैसे हैं आप? आपको देखकर ये जो प्रसन्नता का फव्वारा है, उसके पीछे ये है, कृपा की धारा है। <laughs> जो कृपा की धारा होती है वो स्वच्छता का आपादन कर देती है। आपादन, स्वच्छता का आपादन का मतलब हुआ कि मन में जो तरह तरह के बादल जैसे अनिश्चय की तरफ ले जाने वाले कोई चिंताओं के बादल मंडरा रहे होते हैं, तो कृपा की धारा उन सबको दूर कर देती है। जो स्वतः स्फूर्त आनंद है वो सुलभ करा देती है, और जब वो साथ साथ सुलभ करा देती हैं तो उसको हम सत्संग कहते हैं। और सत्संग में प्रवेश करते हुए ध्यान करें तो हमारी उपस्थिति पूर्ण रूप से सत्संग में हो, इसकी संभावना बढ़ जाती है। तो चलिए ध्यान कर लेते हैं। पार्थाय प्रतिबोधितां भगवता नारायणेन स्वयं व्यासेन ग्रथितां पुराण मुनिना मध्ये महाभारतम् अद्वैतामृतवर्षिणीं भगवतीं अष्टादशाध्यायिनीं अम्ब त्वामनुसन्दधामि भगवद् गीते भवद्वेषिणी। Gita माता की जय जयकार करते हुए उत्सवों के दिन आते हैं तब हमको मिठाइयों की याद आने लग जाती है, वैसे भी रहती है। और हम में से कुछ लोगों को तो मिठाइयाँ अभी तक प्रिय हैं, बाकी इस प्रकार का एक वातावरण है जिसमें सभी लोग कहते हैं नहीं नहीं मैं तो मीठा नहीं खाता हूँ और मैं तो मीठे से दूर रहता हूँ। मैं उनमें से नहीं हूँ। <laughs> लेकिन फिर भी पहले से तो कम करना ही चाहिए। और जो लोग जोधपुर के हैं उनको अगर मावे की कचौरी खाने का अवसर हुआ हो तो मावे की कचौरी के साथ भी एक प्रकार का प्रेम हो जाता है, विशेष करके जब आप अपने शहर से बाहर अधिक रहते हैं। तो इसी प्रकार से अलग अलग शहरों की अलग अलग मिठाइयाँ होती हैं। और मिठाई की बात को लेते हुए ये जो मधुराति मधुर हैं कृष्ण भगवान, उनके मुख से निकली हुई वाणी का आधार लेते हुए आज हम 7वें और 8वें श्लोक की तरफ जो बढ़ रहे हैं उसमें खाने की बात आ रही है, इसलिए मैं याद कर रहा हूँ। देखिए आप देखिए। आहारस्त्वपि सर्वस्य त्रिविधो भवति प्रियः यज्ञस्तपस्तथा दानं तेषां भेदमिमां शृणु। तेषां भेदमिमं शृणु, तो शृणु का मतलब सुनने से होता होगा। क्या कह रहे हैं कि भोजन भी सबको अपनी अपनी प्रकृति के अनुसार तीन प्रकार का प्रिय होता है, और वैसे ही यज्ञ, तप और दान भी तीन तीन प्रकार के होते हैं। इस भेद को तू मुझसे सुन। मतलब आगे के श्लोकों में थोड़ा स्पष्ट करने वाले हैं कि कैसा तो भोजन है जो सतोगुण प्रधान मनुष्य को उसकी प्रकृति के अनुसार प्रिय होगा, और कैसा तो भोजन है जो रजोगुण प्रधान मनुष्य को उसकी प्रकृति के अनुसार प्रिय होगा। इसी प्रकार से तमोगुण के बात भी है। तो उन्होंने तीन प्रकार के भेद जो श्रद्धा के अंदर भी बता दिए, उसी तरह से जो यज्ञ, तप और दान है वो भी तीन तीन प्रकार के हैं। अब ये तीन प्रकार के कैसे हैं वो थोड़ी देर बाद में है, हमको पता लगने ही वाला है। पर ऐसे अपने तरफ से सोचें तो अगर आपने दान करते समय निस्वार्थ भाव रखा, आपने उसके कल्याण का सोचा, आपने ये नहीं सोचा कि इससे मेरा नाम आएगा, अखबार में छप जाएगा, या अमुक व्यक्ति ये देखते हुए कि मैंने इस जगह पे दान किया है तो वो मेरा अमुक जगह पे ध्यान रख लेगा, तो वो वाला दान राजसी हो गया। एक ऐसा हुआ कि दान दिया है लेकिन उस दान के पात्र के बारे में विचार ही नहीं किया है, और जो दान दी हुई वस्तु है वो उसके किसी काम की होगी कि नहीं होगी उसके बारे में नहीं सोचा है, तो वो तामसिक हो जाएगा। और सतोगुणी प्रधान व्यक्ति दान देता होगा तो वो इस बारे में नहीं सोचेगा कि इससे मुझे क्या मिलेगा। एक सहज करुणा का भाव, प्रेम का भाव, निस्वार्थ भाव, सेल्फलेसनेस के साथ में जो दान दिया जाएगा तो सतोगुण से प्रधान वो होगा। इस प्रकार की बात को अपने पास पकड़ के रखते हुए <laughs> अगले श्लोक आठवें श्लोक की तरफ बढ़ जाते हैं। आयु सत्व बलारोग्य सुख प्रीति विवर्धना रस्याः स्निग्धाः स्थिरा हृद्या आहाराः सात्विक प्रियाः। तो इसका अर्थ है कि आयु, बुद्धि, बल, आरोग्य, सुख और प्रीति को बढ़ाने वाले रसयुक्त, चिकने और स्थिर रहने वाले। स्थिर का मतलब यह है कि जिस भोजन का सार बहुत लंबे समय तक रहे उसको स्थिर रहने वाला कहा। स्थिर रहने वाले और स्वभाव से ही मन को प्रिय, ऐसे आहार यानी भोजन करने के पदार्थ सात्विक पुरुष को प्रिय होते हैं। <clears throat> समझ लीजिए कि आप सात्विक हैं तो ये टेस्टिंग हो गई कि भाई ऐसा खाना मुझे पसंद है क्या, कैसा खाना जो कि आयु को बढ़ाने वाला हो। अब कई भोजन ऐसे हैं, ये भी जो मदिरा इत्यादि हुए या जो नशीले पदार्थ हुए, वो भी आहार तो नहीं है वैसे, लेकिन समझिए उसको ग्रहण करते हैं ना, खाते हैं पीते हैं, तो वो आयु को घटाने वाले हैं, तो वो सात्विक वृत्ति के साथ नहीं है। तो बल भी बढ़ता हो जिस भोजन को करने से, आरोग्य मतलब कि स्वस्थ रहते हो। आहा हा हा, खाना खाया उसने पौष्टिकता देने के साथ साथ जो शरीर की रोग निरोधक क्षमता है उसको भी पक्का कर दिया। ऐसा भोजन जो सुखी करने के साथ साथ ऐसा प्रफुल्लित भाव देता है कि आपने खाना खाया तो आप उसके बाद में अपने आसपास जब व्यवहार करते हैं तो पहले से और अधिक प्रसन्न चित्त होते हैं। ऐसा खाना नहीं कि जिसको खाते ही ढुम <laughs> यानी कि नींद आने लग जाए। तो ऐसा स्थिर रहने वाले भोजन को सात्विक पुरुषों के लिए प्रिय होते हैं। ये बात भगवान ने जब बताई है तो आपको लेके मैं आ जाता हूँ विवेक चूड़ामणि की तरफ। तो विवेक चूड़ामणि में भी सत्वगुण जो है उसकी जो परिभाषा दी है उसको थोड़ा पकड़ने की कोशिश करते हैं। उसमें ऐसा कहा कि सत्वम विशुद्धम जलवत् तथापि ताभ्याम मिलित्वा शरणाय कल्पते यत्रात्मबिंबः प्रतिबिंबितः सन् प्रकाशयत्यर्क इवाखिलम जडम। तो जो सत्वगुण है वो जल के समान शुद्ध है, हालांकि वो रज और तम से मिलने पर पुरुष की प्रवृत्ति का कारण होता है और इसमें प्रतिबिंबित होकर आत्मबिंब सूर्य के समान समस्त जड़ पदार्थों को प्रकाशित करता है। आत्मबिंब सूर्य के समान समस्त जड़ पदार्थों को प्रकाशित करता है। इसमें एक और श्लोक है जिसमें जो बात बताई है थोड़ी ऊपर से जा रही है, मुझे भी ऐसा लगा। तो कहते हैं अमानित्व आदि यम नियम आदि श्रद्धा भक्ति मुमुक्षुता दैवी संपत्ति और असत का त्याग, ये सब रजो और तम से मिले हुए सत्व गुण के धर्म हैं। प्रसन्नता, आत्मानुभव, परम शांति, तृप्ति, आनंद, आत्यंतिक आनंद और परमात्मा में स्थिति, ये विशुद्ध सत्व गुण के धर्म है जिनसे मुमुक्षु नित्य आनंद रस को प्राप्त करता है।
मुमुक्षु कौन है? जिसमें मोक्ष की आकांक्षा है। मोक्ष की आकांक्षा किसमें होगी? जिसको पता होगा कि ये देह ही सब कुछ नहीं है। देह ही सब कुछ नहीं होने का अर्थ अव्यावहारिक होना नहीं, बल्कि जो सर्वश्रेष्ठ कौशल के साथ इस देह के उपयोग को करने वाली दृष्टि है, वो मोक्ष की आकांक्षा के साथ में जुड़ी हुई मिल जाती है। तो आप सबके जीवन में मंगल हो, आप सबका कल्याण हो, ऐसी प्रभु के चरणों में, बल्कि हम सबका कल्याण हो, ऐसी प्रार्थना प्रभु के चरणों में रखते हुए सबके जीवन में पूर्णता का प्रकटन हो, ऐसी भी प्रार्थना। ओम पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते। ओम शांति शांति शांति। जय श्री कृष्ण।
श्रीगीताचार्यं भजाम्यहं, श्रीगीताचार्यं भजाम्यहम्।